इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि pan card में ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को कैसे चेंज किया जाता है। तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो सबसे पहले आपको pan card me mobile number या ईमेल आईडी जोड़ने के लिए यानी कि लिंक करने के लिए कोई भी ब्राउज़र आप यहां पे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आप यहां पे टाइप करेंगे T I N N S D L. तो जैसे ही आप यहाँ पे टाइप करेंगे तो आपका यहाँ पे पेज खुल जाएगा T I N N S D L. तो अगर आप इस कंपनी का है तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, अगर अदर कंपनी का है तो उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ आ रहा है कंटिन्यू। उसके बाद फिर से हम इसको जो है कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारा आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देखिए न्यू फैसिलिटी, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो उसके बाद यहाँ पे देखिए एड्रेस अपडेट इन पैन, तो इसी में आपको जो है मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी आप अपडेट भी कर सकते हैं और एड्रेस भी अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए हम इस जगह पे क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक फिर से एक नया पेज खुल जाएगा और खुलने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं this facility is free of cost. उसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या पड़ेगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे pan card, यहाँ पे आपको नंबर देना पड़ेगा टाइप। अगर आपके पास pan card नहीं है, अगर आपका नंबर है pan card का नंबर, तो यहाँ पे आप दे देंगे। उसके बाद आप अपना आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे दे देंगे। उसके बाद आप जो ईमेल आईडी सेव करना चाहते हैं यानी कि नया जोड़ना चाहते हैं, वो आप ईमेल आईडी यहाँ पे दे देंगे। उसके बाद जो आप मोबाइल नंबर लिंक करना चाहते हैं pan card के साथ, वो मोबाइल नंबर आप यहाँ पे इंटर कर देंगे। उसके बाद यहाँ कंडीशन पे आप एक्सेप्ट कर देंगे। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे नीचे में एक आपको कैप्चा यहाँ पे जो है इस जगह यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए कंटिन्यू विथ ई के वाई सी पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको ओ टी पी वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। जो आपके आधार में जो मोबाइल नंबर लिंक है उसी मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आएगा। उस ओ टी पी को यहाँ पे आप इंटर करेंगे। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो हम अपना जो है ओ टी पी इंटर कर चुके हैं। तो बाद सबमिट बटन पे आप क्लिक कर देंगे। तो सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो भी आपका डिटेल रहेगा, एड्रेस रहेगा, वो आप यहाँ पे आपका शो कर जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा वेरीफाई। तो यहाँ पे आपको वेरीफाई आपको कर लेना है इस पे क्लिक करके।
क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आप यही मोबाइल नंबर को सेव करना चाहते हैं जो कि यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है। उसके बाद यही ईमेल आईडी जो आप यहाँ पे सेव करना चाहते हैं। उसके बाद वेरीफाई एंड गेट ओटीपी पे आप क्लिक करेंगे। तो जैसे ही यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो इस पे जो है जो भी आप मोबाइल नंबर दिए हैं इसी पे एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड। तो यहाँ पे ईमेल पे भी आएगा और मोबाइल नंबर पे भी आएगा। इसका ओटीपी का टाइम 10 मिनट वैलिड है। तो यहाँ पे देखिए मेरा जो है ओटीपी आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे हम इसको टाइप कर लेते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे ईमेल पे भी मैसेज आ चुका है। तो यहाँ पे भी हम इसको कॉपी करके वहाँ पे इंटर कर देते हैं। चलिए हम वैलिडेट पे क्लिक कर देते हैं। तो जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जनरेट एंड सेव प्रिंट। तो यहाँ पे हम इसको क्लिक कर लेते हैं। तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पे देखिए your address update request successful यहाँ पे हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे देखिए एक्नॉलेजमेंट भी नंबर यहाँ पे आपको दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे में एक रिसिप्ट आपको देखने को मिलेगा। तो चाहे तो आप इसे स्क्रीनशॉट भी आप यहाँ पे इस तरीके से आप यहाँ से ले सकते हैं।
एड्रेस के साथ साथ आप अगर एड्रेस भी चेंज करना चाहते हैं तो एड्रेस भी चेंज कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपका जो है मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है। तो मैं आपको ये सब जो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ये दूसरा लिंक है। जैसे ही आप दूसरे लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि आपका अपडेट हुआ है कि नहीं हुआ है। तो मेरा जीरो सेवन वाला जो नंबर है तो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि मेरा अपडेट हो चुका है। तो यहाँ पे चलिए हम पैन नंबर डाल देंगे, उसके बाद आधार नंबर यहाँ पे इंटर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे टिक मार देंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये जो कैप्चा है यहाँ पे आपको इंटर कर देना। अगर ये कैप्चा आपको समझ में नहीं आता, इस जगह आपको क्लिक करना है, ये आपको समझ में आ जाएगा क्या है। तो यहाँ पे इस कैप्चा को यहाँ पे इंटर कर देना है। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। पे क्लिक कर देते हैं। तो जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो है ये नाइन जीरो सेवन वाला जो है मैंने अभी आपको करके दिखाया कि कैसे अपडेट किया जाता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद ये रहा मेरा पैन नंबर। उसके बाद लास्ट का जो चार अंक है टू नाइन जीरो सेवन, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यह वाला नंबर अभी हम आपको अपडेट करके दिखाया है। आप यहाँ से इसी तरीके से आप यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं। तो अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी लोग अपने pan card में फ़ोन नंबर को अपडेट कर पाएँ, ईमेल आईडी को अपडेट कर पाएँ। अगर आपके मन में कोई सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं इस वीडियो के रिगार्डिंग। तो फिर मिलेंगे किसी को नई शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।